नमस्कार दोस्तों, इस वीडियो में संपूर्ण आधुनिक भारत के इतिहास का इस वीडियो में 120 क्वेश्चन को डिस्कस किया गया है, जो आपके आगे आने वाले 68th BPSC एग्जाम के लिए महत्वपूर्ण है। ये आपके पार्ट 3 है। इसका पहले आधुनिक भारत के पार्ट 1 और 2 अपलोड कर दिया गया, जो नहीं देखे जाके देख लीजिएगा, प्लेलिस्ट में वीडियो आपको मिल जाएगा। इसके बाद चौथा पार्ट और लास्ट पार्ट को अपलोड किया जाएगा। अगर वीडियो आप सभी को हेल्पफुल लगता है चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और वीडियो अपने दोस्तों में शेयर जरूर कीजिएगा, ठीक है। तो आइए देखते हैं पहला क्वेश्चन। मैडम कामा ने भारत के त्रिरंगी स्वतंत्रता ध्वज को कहाँ फहराया था? तो स्टुअर्टगार्ट में फहराया था, जो जर्मनी में स्थित है। मैडम कामा ने 1907 में प्रथम तिरंगा ध्वज कहाँ फहराया? तो स्टुअर्टगार्ट में फहराया। ये 2015 का पूछा गया है और ये आपके 2020 में पूछा गया है। लंदन में इंडिया हाउस के संस्थापक कौन थे? तो लंदन में इंडिया हाउस के संस्थापक श्यामजी कृष्ण वर्मा थे और इंडिया हाउस की स्थापना लंदन में 1905 में किया गया था, फरवरी 1905 में किया गया था। बंगाल विभाजन के विषय में किसने कहा था विभाजन हमारे ऊपर बम की तरह गिरा? ये किसका स्टेटमेंट है? तो आपको ध्यान रखना है सुरेंद्र नाथ बनर्जी का स्टेटमेंट है। बंग भंग के बाद कौन सा आंदोलन शुरू हुआ? मतलब बंगाल को भंग करने के बाद जो है कौन सा आंदोलन शुरू होता है? तो स्वदेशी आंदोलन शुरू हो जाता है, ठीक है, स्वदेशी आंदोलन शुरू हो जाता है। इसमें आपको याद रखना है कि 20 जुलाई 1905 को बंगाल विभाजन की घोषणा की गई, ठीक है, और लागू कब होता है? तो 16 अक्टूबर 1905 को जो है बंगाल विभाजन लागू हो जाता है, जबकि 7 अगस्त 1905 को जो है कलकत्ता के टाउन हॉल में एक ऐतिहासिक बैठक में स्वदेशी आंदोलन की विधिवत घोषणा की जाती है। तो आपसे पूछा जाएगा कि जो स्वदेशी आंदोलन है इसकी विधिवत घोषणा कब की जाती है? तो 7 अगस्त 1905 को किया जाता है। और घोषणा कब होता है बंगाल विभाजन का? तो 20 जुलाई 1905 को। लागू कब होता है? तो 16 अक्टूबर 1905 को लागू हो जाता है। लॉर्ड कर्जन द्वारा 1905 में किया गया बंगाल विभाजन किस वर्ष रद्द हुआ? तो 1911 में रद्द हो जाता है। किसके द्वारा? तो जॉर्ज पंचम और महारानी मेरी के द्वारा इसका घोषणा किया जाता है दिल्ली दरबार में। और घोषणा कब होता है? तो 12 दिसंबर 1911 को होता है, ठीक है। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट पॉइंट है कि कांग्रेस ने स्वराज प्रस्ताव वर्ष 1905 में पारित किया। प्रस्ताव का उद्देश्य क्या था? जो प्रस्ताव था इसका उद्देश्य क्या था? तो स्वशासन सुनिश्चित करना इसका उद्देश्य था। स्वशासन सुनिश्चित करना इसका उद्देश्य था। तो बी ऑप्शन ठीक हो जाएगा।
बीसवीं शताब्दी के प्रारंभिक वर्षों में कांग्रेस में विभाजन की प्रक्रिया शुरू हुई। अच्छा प्रश्न है कि बीसवीं सदी के प्रारंभिक वर्षों में कांग्रेस में विभाजन की प्रक्रिया शुरू हुई। कांग्रेस आंदोलन की रणनीतियों पर, कांग्रेस आंदोलन के उद्देश्यों पर, कांग्रेस आंदोलन में लोगों की भागीदारी पर, उपरोक्त सभी। तो आपको याद रखना है उपरोक्त सारे कथन आपके ठीक है। कांग्रेस आंदोलन की रणनीतियों पर, कांग्रेस आंदोलन के उद्देश्यों पर, कांग्रेस आंदोलन में लोगों की भागीदारी पर भी, ठीक है। तो डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। उसके बाद नेक्स्ट पॉइंट है, मुसलमान अधिक खुश और संतुष्ट हैं तो भारत में ब्रिटिश शक्ति का महत्तम बचाव होगा। यह किसने लिखा है? बहुत ही अच्छा सवाल है कि मुसलमान अधिक खुश और संतुष्ट हैं तो भारत में ब्रिटिश शक्ति का महत्तम बचाव होगा, यह किसने लिखा, किसके द्वारा लिखा गया है? तो डब्ल्यू डब्ल्यू हंटर के द्वारा लिखा गया है, डब्ल्यू डब्ल्यू हंटर के द्वारा। किस वर्ष हिंदुस्तान रिपब्लिकन एसोसिएशन की स्थापना की गई? हिंदुस्तान रिपब्लिकन एसोसिएशन, इसके स्थापना 1924 में किया गया, ठीक है, 1924 में किया गया है। इसके संस्थापक सदस्य में कौन कौन लोग शामिल थे? तो सचिंद्र सन्याल, राम प्रसाद बिस्मिल, जोगेंद्र चंद्र चटर्जी, चंद्रशेखर आज़ाद। बंगाल विभाजन की घोषणा की गई, तो बंगाल विभाजन की घोषणा कब की गई है? उन्नीस जुलाई उन्नीस उन्नीस जुलाई उन्नीस सौ पाँच। और कहीं कहीं पर आपको 20 जुलाई भी लिखा मिलेगा, ठीक है। तो ये दोनों ऑप्शन आपके ठीक माना जाता है, तो ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। लागू कब होता है? तो 16 अक्टूबर 1905 को लागू हो जाता है। नेक्स्ट पॉइंट है कर्जन बायरी, कर्जन वाइली, ठीक है, कर्जन वाइली की हत्या के आरोप में किसे मृत्युदंड दिया गया है? तो मदन लाल ढींगरा को जो है कर्जन वाइली की हत्या के आरोप में मृत्युदंड दिया गया है। यहाँ पर नीचे देख लीजिएगा कि कर्जन वाइली की हत्या 1 जुलाई 1909 को लंदन में मदन लाल ढींगरा के द्वारा किया गया था। और इनको फांसी कब दिया गया था? तो 17 अगस्त 1909 को जो है मदन लाल ढींगरा को फांसी दे दिया गया था। मॉन्टेग्यू चेम्सफोर्ड की रिपोर्ट है, भारतीय परिषद अधिनियम 1909 का आधार बनी, भारत सरकार अधिनियम 1919 का आधार बनी। तो कौन हो जाएगा? भारत सरकार अधिनियम 1919 का आधार बनती है मॉन्टेग्यू चेम्सफोर्ड रिपोर्ट। तो बी ऑप्शन ठीक हो जाएगा।
उसके बाद नेक्स्ट है न्यू लैम्प्स फॉर ओल्ड लेख श्रृंखला अठारह सौ तिरानवे से चौरानवे में सर्वहारा वर्ग के साथ संपर्क से बाहर होने के लिए कांग्रेस की आलोचना की गई थी। इन लेखों का लेखक कौन है? तो इसका जो लेखक कौन है? अरविंद घोष है। इसके लेखक कौन है? अरविंद घोष इसके लेखक। काकोरी ट्रेन डकैती कांड में किन क्रांतिकारियों को फांसी की सज़ा दी गई थी? रामप्रसाद बिस्मिल और अशफाक उल्ला खां को दिया गया था। काकोरी ट्रेन डकैती कांड अगस्त 1925 में होता है। नेक्स्ट पॉइंट है कि हिंदुस्तान सोशलिस्ट रिपब्लिकन आर्मी के संस्थापक नेताओं में से एक थे। तो जो हिंदुस्तान सोशलिस्ट रिपब्लिकन आर्मी है, इसकी स्थापना 1928 में दिल्ली के फिरोज शाह कोटला मैदान में किया गया था और इसमें भगत सिंह भी एक संस्थापक मेंबर थे। निम्नलिखित पंक्तियों में निम्नलिखित पंक्तियों को किसने लिखा है, किसके द्वारा लिखा गया है? तो सरफरोशी की तमन्ना अब हमारे दिल में है, देखना है जोर कितना बाजू एक कातिल में है। एक जो स्टेटमेंट है, ये पंक्ति है, किसके द्वारा लिखा गया है? तो ये लिखा गया है बिस्मिल अजीमाबादी के द्वारा, बिस्मिल अजीमाबादी के द्वारा। तो ए ऑप्शन आपका ठीक हो जाएगा, ठीक है, इसे आप लोग रोक के पढ़ लीजिएगा। उसके बाद नेक्स्ट प्रश्न है, प्रसिद्ध गीत सरफरोशी की तमन्ना अब हमारे दिल में है के रचयिता कौन है? इसके रचयिता कौन है? तो अभी आपने देख लिया बिस्मिल अजीमाबादी है, तो ऑप्शन में कोई भी नहीं है, तो इनमें से कोई नहीं, ठीक है, इनमें से कोई नहीं हो जाएगा। इनकलाब जिंदाबाद का नारा किसने दिया? इनकलाब जिंदाबाद का नारा किसके द्वारा दिया गया है? तो भगत सिंह के द्वारा दिया गया है। इनकलाब जिंदाबाद की रचना प्रसिद्ध कवि मोहम्मद इकबाल ने की। नोट कीजिएगा कि जो रचना है प्रसिद्ध कवि मोहम्मद इकबाल के द्वारा किया गया है, किंतु पहली बार इस नारे के रूप में नारे के रूप में जो प्रयोग किसके द्वारा किया गया है? तो भगत सिंह के द्वारा प्रयोग किया गया है और भगत सिंह ने इसे चर्चित भी बनाया है। भगत सिंह, राजगुरु तथा सुखदेव को फांसी कब दी गई है? 23 मार्च 1931 को दिया गया है। ये प्रश्न पूछा गया था 2001-2 में पूछा गया था और सेम क्वेश्चन को पूछा गया है 2022 में। सुखदेव, भगत सिंह तथा राजगुरु को किस तारीख को फांसी दी गई है? तो 23 मार्च 1931 को फांसी दिया गया है।
सरकार के विरोध में असेंबली में बम फेंकने के समय भगत सिंह की उम्र क्या थी? जो भगत सिंह बम फेंकते हैं जब उन्नीस सौ उनतीस में, 8 अप्रैल उन्नीस सौ उनतीस में, तो भगत सिंह की उम्र क्या होती है? 21 साल से थोड़ा ज़्यादा होता है। और भगत सिंह का जन्म कब होता है? तो सितंबर 1907 में भगत सिंह का जन्म होता है और इनके द्वारा बम फेंका जाता है 8 अप्रैल उन्नीस सौ उनतीस को दिल्ली के केंद्रीय विधानसभा में बम फेंका गया था। अनुशीलन समिति थी, तो जो अनुशीलन समिति एक क्या थी? तो एक क्रांतिकारी संगठन थी, एक क्रांतिकारी संगठन थी। हेमचंद्र कानूनगो के बारे में याद रखिएगा कि कलकत्ता अनुशीलन समिति के सहयोगी एवं बम विशेषज्ञ थे कौन? हेमचंद्र कानूनगो। 1913 में पटना में अनुशीलन समिति की एक शाखा की स्थापना किसने की है? तो किसके द्वारा किया गया है? तो आपको याद रखना है सचिंद्र सन्याल के द्वारा किया गया है, ठीक है। सचिंद्र, सचिंद्र नाथ सन्याल के द्वारा किया गया है 1913 में पटना में अनुशीलन समिति की एक शाखा की स्थापना, ठीक है। चिटगांव शस्त्र छापामारी की योजना बनाई गई तो किसके द्वारा बनाया गया है? तो सूर्य सेन के द्वारा बनाया गया है। चिटगांव शस्त्र को कब लूटा गया है? तो 1930 में लूटा गया है, ठीक है, 1930 में लूटा गया है। 22 मई 1930 को लूटा गया है सूर्य सेन के द्वारा। चटगांव शस्त्रागार धावे से कौन संबंधित है? तो सूर्य सेन संबंधित हैं, ठीक है, सूर्य सेन संबंधित हैं। निष्क्रिय विरोध के सिद्धांत का प्रतिपादन किसने किया है? तो अरविंद घोष के द्वारा किया गया है। गदर पार्टी की स्थापना हुई तो कब होती है? गदर पार्टी की स्थापना 1913 में होता है और इसकी स्थापना सोहन सिंह भाकना के द्वारा किया जाता है। जबकि जो गदर पार्टी है इसके पथ प्रदर्शक कौन है? तो लाला हरदयाल इसके पथ प्रदर्शक हैं। और इसके अन्य मेंबर के बारे में यहाँ पर देख लीजिएगा, रामचंद्र बरकतुल्ला, रास बिहारी बोस, राजा महेंद्र प्रताप, अब्दुल रहमान मैडम भिकाजी कामा, भाई परमानंद, करतार सिंह सराभा तथा पंडित काशीराम प्रमुख मेंबर, मेंबर थे। गदर क्रांति छिड़ने का सबसे महत्वपूर्ण कारण क्या था? तो प्रथम महायुद्ध का शुरू होना इसका इम्पोर्टेंट कारण था, तो सी ऑप्शन ठीक हो जाएगा। गदर पार्टी की स्थापना कहाँ पर हुई थी? जो गदर पार्टी है इसकी स्थापना 1913 में कहाँ पर होता है? तो संयुक्त राज्य अमेरिका में होता है, ठीक है, अमेरिका में होता है। अमेरिका के सैन फ्रांसिस्को में इसका हेडक्वार्टर था, इसका मुख्यालय था।
सरदार उधम सिंह ने किसे गोली मारा था? बहुत ही अच्छा सवाल है, ये 2022 में पूछा गया है। सरदार उधम सिंह ने किसे गोली मारा था? तो माइकल ओडायर को मारा था। माइकल ओडायर को कब मारा था? तो 1940 में मारा था। ठीक है, यहाँ पर देखिए 1940 में मारा था। किसने कहा था स्वराज मेरा जन्मसिद्ध अधिकार है और मैं इसे लेकर रहूँगा? तो किसके द्वारा बोला गया था? बाल गंगाधर तिलक के द्वारा बोला गया था। स्वराज मेरा जन्मसिद्ध अधिकार है और मैं इसे लेकर रहूँगा, यह वक्तव्य किससे संबंधित है? तो बाल गंगाधर तिलक से संबंधित है। उसके बाद है कि स्वराज आम जनता के लिए होना चाहिए, केवल वर्गों के लिए नहीं, के प्रसिद्ध सूत्र की घोषणा की गई है। तो किसके द्वारा किया गया है? सी राजगोपालाचारी के द्वारा। ठीक है, बहुत ही अच्छा सवाल, इसे मार्क कीजिएगा कि स्वराज आम जनता के लिए होना चाहिए, केवल वर्गों के लिए नहीं, के प्रसिद्ध सूत्र की घोषणा सी राजगोपालाचारी के द्वारा किया गया है। इंडिया फॉर इंडियंस किताब किसने लिखी? इंडिया फॉर इंडियंस किताब किसके द्वारा लिखा गया है? तो सी आर दास के द्वारा लिखा गया है, चितरंजन दास के द्वारा लिखा गया है। अनहैप्पी इंडिया, अनहैप्पी इंडिया पुस्तक के लेखक कौन है? जो अनहैप्पी इंडिया है इसके पुस्तक के लेख, लेखक हैं लाला लाजपत राय। ये पूछा गया है 2022 में। अनहैप्पी इंडिया पुस्तक के लेखक कौन है? तो लाला लाजपत राय इसके लेखक हैं। ठीक है, यहाँ पर आप देख लीजिए। और साथ ही आपको याद रखना है केसरी और मराठी, केसरी और मराठी ये आपके बाल गंगाधर तिलक के द्वारा लिखा गया है, जबकि कॉमन बिल एनी बेसेंट की पत्रिका है और न्यू इंडिया, कॉमन बिल और न्यू इंडिया जो है एनी बेसेंट की पत्रिका है, और जो केसरी और मराठा है वो बाल गंगाधर तिलक की पत्रिका है। केसरी के बारे में याद रखिए, जो सॉरी हाँ जो पहले याद रखिए मराठी, जो मराठी है इंग्लिश में छपता था, जबकि केसरी जो है ये मराठी में छपता था। फिर से बोलते हैं, मराठी इंग्लिश में छपता था और केसरी जो है मराठी में छपता था। कॉमन बिल और न्यू इंडिया किसका पत्रिका है? तो एनी बेसेंट की पत्रिका है। निम्नलिखित में से किस नेता ने 1906 में कलकत्ता कांग्रेस अधिवेशन की अध्यक्षता की? बहुत ही अच्छा सवाल है कि 1906 में जो है कलकत्ता कांग्रेस अधिवेशन की अध्यक्षता किसके द्वारा किया गया है? तो दादा भाई नौरोजी के द्वारा किया गया है, दादा भाई नौरोजी के द्वारा। निम्नलिखित में से किसने ऑल इंडिया मुस्लिम लीग की स्थापना की? तो नवाब सलीमुल्लाह खां के द्वारा किया गया है।
ऑल इंडिया मुस्लिम लीग की स्थापना तो 1906 में किया गया और इसका हेडक्वार्टर कहाँ था ये पूछा आपसे जाता है, तो लखनऊ में इसका हेडक्वार्टर था, नोट कीजिएगा, लखनऊ में इसका हेडक्वार्टर था, ठीक है। उसके बाद इसमें कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि संस्थापक के रूप में चयन का वरीयता क्रम इस प्रकार है कि जो ऑप्शन में आ जाएगा तो पहले आपके हो जाएंगे सलीमुल्ला खान, दूसरे में आगा खां और तीसरे में मोहसिन उल मुल्क आपके आएंगे, ठीक है। उसके बाद है कि 1906 में मिंटो से शिमला में मिले मुसलमानों के शिष्टमंडल ने प्रार्थना की थी, तो क्या प्रार्थना की थी? मुसलमानों के लिए पृथक निर्वाचन वर्ग, तो पहला आपके ठीक हो जाएगा। और इसे 1909 के अधिनियम के माध्यम से जो है दे भी दिया जाता है मिंटो के द्वारा। नेक्स्ट पॉइंट है कि निम्न में से किस अधिनियम ने भारत में पृथक निर्वाचक मंडल का आरंभ किया? अच्छा सवाल है कि भारत में जो है पृथक निर्वाचक मंडल का आरंभ किया तो भारतीय परिषद अधिनियम 1909 के माध्यम से, ठीक है। निम्नलिखित में से किसका योगदान होम रूल लीग के स्थापना में नहीं थी? अच्छा सवाल है कि किसका योगदान जो है होम रूल लीग के स्थापना में नहीं थी, तो देख लीजिए एनी बेसेंट इनका योगदान था, बाल गंगाधर तिलक इनका भी था, एम सुब्रमण्यम अय्यर इनका भी था, जबकि टी एस आलकाट का नहीं था, टी एस आलकाट का नहीं था। जो होम रूल लीग है ये शुरू कब होता है? तो 1916 में शुरू किया जाता है, तिलक और एनी बेसेंट के द्वारा शुरू किया जाता है, ठीक है। किस अधिवेशन में होम रूल समर्थक अपनी राजनीतिक शक्ति का सफलतापूर्वक प्रदर्शन कर सके? तो कांग्रेस का 1916 का लखनऊ अधिवेशन में, ठीक है, कांग्रेस के 1916 के लखनऊ अधिवेशन में, तो ए ऑप्शन आपका ठीक हो जाएगा। नेक्स्ट पॉइंट है, शिक्षा में सुधार हेतु ब्रिटिश सरकार ने सैंडलर विश्वविद्यालय आयोग कब नियुक्त किया? तो 1917 में नियुक्त किया है, 1917 में नियुक्त किया है। होम रूल आंदोलन भारत के स्वतंत्रता संग्राम के एक नए चरण के आरंभ का द्योतक था, क्योंकि इसका पीछे क्या कारण था? इसने देश के सामने स्वशासन सेल्फ गवर्नमेंट की एक ठोस योजना रखी, तो पहला तो बिल्कुल ठीक है। आंदोलन का नेतृत्व गांधी के हाथ में आ गया, तो ये आपके गलत है। हिंदू और मुसलमानों ने एक संयुक्त संघर्ष प्रारंभ किया, ये भी आपके गलत है। तो इसका जो सही आंसर ए हो जाएगा, ठीक है, इसका सही आंसर ए हो जाएगा। उसके बाद नेक्स्ट पॉइंट है, बंगाल विभाजन के प्रत्याघात के रूप में कौन सा आंदोलन शुरू हुआ था? तो बंगाल विभाजन के विरोध में जो है स्वदेशी आंदोलन शुरू हुआ था 1905 में, ठीक है। 1905 में जो है स्वदेशी आंदोलन शुरू हुआ था। बंगाल विभाजन की घोषणा कब हुआ था? 20 जुलाई, 20 जुलाई 1905 को। लागू कब हुआ था? 16 अक्टूबर 1905 को लागू हुआ था। 16 अक्टूबर 1905 को लागू हो गया था। नोआखली काल में महात्मा गांधी के सचिव कौन थे? तो प्यारेलाल सचिव थे, ठीक है, प्यारेलाल सचिव थे। और साथ ही आपको ध्यान रखना है कि जो प्यारेलाल की बहन है डॉक्टर सुशीला नैयर, ये गांधी जी की व्यक्तिगत चिकित्सक थी। नेक्स्ट पॉइंट है, निम्न में से महात्मा गांधी का भारत में पहला सत्याग्रह कौन सा था? अच्छा सवाल है कि महात्मा गांधी का भारत में पहला सत्याग्रह कौन था? तो चंपारण आंदोलन था, ठीक है। 1917 में ये बिहार में शुरू होता है, बिहार में शुरू होता है, ठीक है। यहाँ पर था कि जिसके पास अगर 20 कट्ठा खेत है तो 3 कट्ठा खेत पर आपके नील की खेती करना पड़ता था अनिवार्य रूप से, तो इसी के विरोध में चंपारण आंदोलन शुरू होता है। निम्न में से किस कॉलेज में गांधी जी ने पढ़ाई की थी? जो गांधी जी हैं किस कॉलेज में पढ़ाई करते हैं? तो सामलदास कॉलेज भावनगर में, सामलदास कॉलेज भावनगर में पढ़ाई करते हैं। निम्न में से कौन सा भारत में गांधी जी का प्रथम सत्याग्रह आंदोलन था जिसमें उन्होंने सविनय अवज्ञा का प्रयोग किया, जिसमें उन्होंने जो है सविनय अवज्ञा आंदोलन का प्रयोग किया, तो उसका नाम क्या है? चंपारण था, ठीक है, चंपारण था। कब होता है? 1917 में होता है। नेक्स्ट पॉइंट है, किसने यूरोपियन नील बागान मालिकों द्वारा किसानों के शोषण की तरफ गांधी का ध्यान आकर्षित किया? तो राजकुमार शुक्ल के द्वारा ध्यान आकर्षित किया गया था, राजकुमार शुक्ल के द्वारा। गांधी जी को चंपारण आने का आमंत्रण किसने दिया था? राजकुमार शुक्ल के द्वारा दिया गया था। चंपारण में इंडिगो के किसानों की दशा की ओर गांधी जी का ध्यान किसने आकर्षित किया? राजकुमार शुक्ल ने आकर्षित किया। गांधी जी द्वारा भारत में पहली बार सत्याग्रह आंदोलन बिहार में कहाँ प्रारंभ किया? तो चंपारण में प्रारंभ किया, चंपारण में प्रारंभ किया।
बिहार के कौन से स्थान में गांधी जी ने अपना प्रथम सत्याग्रह किया था? तो चंपारण में 1917 में। ये ये जो आपकी बीपीएससी का फेवरेट क्वेश्चन है, ठीक है। चंपारण नील आंदोलन के राष्ट्रीय नेता कौन थे? चंपारण नील आंदोलन के राष्ट्रीय नेता कौन थे? तो महात्मा गांधी राष्ट्रीय नेता थे। महात्मा गांधी राष्ट्रीय नेता थे। प्रसिद्ध नाटक नील दर्पण, जिसमें इंडिगो की खेती करने वाले किसानों के दमन का चित्रण किया गया, की रचना किसने की है? जो नील दर्पण बुक है किसके द्वारा लिखा गया है? तो दीनबंधु मित्र के द्वारा लिखा गया है। दीनबंधु मित्र के द्वारा लिखा गया है। नेक्स्ट पॉइंट है, निम्नलिखित में से किस सत्याग्रह के आंदोलन में गांधी जी ने प्रत्यक्ष रूप से भाग नहीं लिया? बहुत ही अच्छा सवाल है। निम्नलिखित में से किस सत्याग्रह आंदोलन में गांधी जी ने प्रत्यक्ष रूप से भाग नहीं लिया? राजकोट सत्याग्रह में गांधी जी ने भाग लिया, खेड़ा में भी भाग लिया और असहयोग में भाग लिया, जबकि बाइकोम सत्याग्रह में गांधी जी ने भाग नहीं लिया। तो सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। यहाँ पर आप लोग पढ़ लीजिएगा। उसके बाद नेक्स्ट है, स्वाधीनता आंदोलन के दौरान महात्मा गांधी के करीबी अंग्रेज मित्र थे, उनका नाम क्या था? तो उनका नाम था Reverend Charlie Andrews. Reverend Charlie Andrews उनका नाम था। अंत्योदय कार्यक्रम का उद्देश्य है, जो अंत्योदय कार्यक्रम है इसका उद्देश्य क्या है? तो गरीबों में सबसे गरीब की सहायता करना, गरीबों में सबसे गरीब की सहायता करना इसका उद्देश्य है। 1917-18 में अहमदाबाद में गांधी द्वारा चलाए गए सत्याग्रह में किसने हिस्सा लिया था? तो किसने हिस्सा लिया था? तो देख लीजिए किसने हिस्सा लिया था। औद्योगिक कर्मियों ने हिस्सा लिया था। औद्योगिक कर्मियों ने हिस्सा लिया था। तो बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, उसके बाद नेक्स्ट पॉइंट है, यहाँ बोनस का मामला था। निम्न उद्योगपतियों में से कौन से व्यक्ति लंबे समय तक ए आई सी सी ए आई सी सी के खजांची रहे तथा सन 1930 में जेल भी गए? तो ये बात किया जा रहा है आपके जमनालाल बजाज के बारे में। ठीक है, जमनालाल बजाज के बारे में बात किया जा रहा है, तो बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट पॉइंट है कि महात्मा गांधी ने सर्वप्रथम किस किसान आंदोलन में भाग लिया? सर्वप्रथम जो है किस किसान आंदोलन में भाग लिया? तो चंपारण आंदोलन में सबसे पहले भाग लिया 1917 में।
गांधी जी का चंपारण सत्याग्रह किससे जुड़ा हुआ था? तो तीन कठिया प्रथा से जुड़ा हुआ था, तीन कठिया प्रथा से जुड़ा हुआ था। बिहार में तीन कठिया पद्धति में नील की खेती के लिए भूमि का कितना भाग अमानत रखा गया था? तो 20 कट्ठा में से तीन कट्ठा, 20 कट्ठा में से तीन कट्ठा, ठीक है, तो सी ऑप्शन ठीक हो जाएगा। चंपारण आंदोलन से संबंधित नहीं था, चंपारण आंदोलन से कौन संबंधित नहीं था? तो देख लीजिए, राजेंद्र प्रसाद संबंधित थे, अनुग्रह नारायण सिंह संबंधित थे, जेबी कृपलानी ये भी संबंधित हैं, जबकि जयप्रकाश नारायण संबंधित नहीं है, ठीक है, जयप्रकाश नारायण संबंधित नहीं है। 1917 के चंपारण सत्याग्रह से कौन संबंधित नहीं है? 1917 के चंपारण सत्याग्रह से संबंधित नहीं है तो जेबी कृपलानी संबंधित है, राजकुमार शुक्ल संबंधित है, राजेंद्र प्रसाद ये भी आपके संबंधित हैं, जबकि राम मनोहर लोहिया आपके संबंधित नहीं है, राम मनोहर लोहिया संबंधित नहीं है। अखिल भारतीय किसान सभा के प्रथम सत्र की अध्यक्षता किसने की? अखिल भारतीय किसान सभा के प्रथम सत्र की अध्यक्षता किसके द्वारा किया गया है? तो स्वामी सहजानंद के द्वारा किया गया है, स्वामी सहजानंद के द्वारा किया गया है। अखिल भारतीय किसान सभा की स्थापना 1936 में लखनऊ में किया गया, किसके द्वारा? तो स्वामी सहजानंद, सहजानंद सरस्वती के द्वारा किया गया है, ठीक है। नेक्स्ट है कि बम्बई में अखिल भारतीय व्यापार संघ कांग्रेस की स्थापना कब हुई? अच्छा सवाल है। बम्बई में अखिल भारतीय व्यापार संघ कांग्रेस की स्थापना कब होती है? तो सन 1920 में होता है, सन 1920 में होता है। इसे पढ़ लीजिए। M N Joshi, Joseph Baptista तथा लाला लाजपत राय के प्रयासों से अखिल भारतीय व्यापार संघ कांग्रेस या अखिल भारतीय ट्रेड यूनियन कांग्रेस की स्थापना बम्बई में 31 अक्टूबर 1920 को हुई। लाला लाजपत राय इसके प्रथम अध्यक्ष थे। ये क्वेश्चन पूछा जाता है, ठीक है, कि अखिल भारतीय व्यापार संघ कांग्रेस या अखिल भारतीय ट्रेड यूनियन कांग्रेस के प्रथम अध्यक्ष कौन थे? तो लाला लाजपत राय थे। और इसके प्रथम महासचिव कौन थे? तो दीवान चमनलाल, दीवान चमनलाल थे, ठीक है, दीवान चमनलाल थे। अखिल भारतीय ट्रेड यूनियन कांग्रेस के प्रथम अध्यक्ष थे तो लाला लाजपत राय थे, आपने देख लिया, लाला लाजपत राय थे। और इसके प्रथम महासचिव कौन थे? तो दीवान चमनलाल इसके प्रथम महासचिव थे।
नेक्स्ट पॉइंट है, कम्युनिस्ट इंटरनेशनल का सदस्य बनने वाला पहला भारतीय कौन था, उसका नाम क्या था? तो एम एन राय उसका नाम था, एम एन राय उसका नाम था, ठीक है। भारतीय उच्चायुक्त के पद का सृजन किस अधिनियम से हुआ है? तो भारत सरकार अधिनियम 1919 के द्वारा होता है, तो बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। रौलेट एक्ट का भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस ने विरोध किया क्योंकि इसका लक्ष्य था व्यक्तिगत स्वतंत्रता को सीमित करना, इसका लक्ष्य था। ब्रिटिश पुलिस किसी भी व्यक्ति को बिना मुकदमा चलाए उसे गिरफ्तार करके जेल में रख सकती थी, इसीलिए रौलेट एक्ट को जो है बिना वकील, बिना अपील, बिना दलील का कानून बोला गया है। फिर से बोलते हैं, बिना वकील, बिना अपील तथा बिना दलील का कानून बोला गया है रौलेट एक्ट को, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है कि जलियांवाला बाग नरसंहार किस गांधीवादी सत्याग्रह के संबंध में हुआ है? जो जलियांवाला बाग नरसंहार हुआ है तो किस गांधीवादी सत्याग्रह के संबंध में हुआ है? तो रौलेट एक्ट सत्याग्रह के संबंध में हुआ था, ठीक है। जब रौलेट एक्ट कानून का विरोध कर रहे थे तो उसी समय जलियांवाला बाग हत्याकांड होता है 13 अप्रैल 1919 के अमृतसर के, पंजाब के अमृतसर के जो है जलियांवाला बाग में होता है, तो बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। उसके बाद नेक्स्ट पॉइंट है, रौलेट एक्ट भारत में लागू किया गया, तो कब लागू किया गया? सन 1919 में लागू किया गया था रौलेट एक्ट को, ठीक है। जलियांवाला बाग में प्रदर्शन के लिए क्यों लोग जमा हुए थे? अच्छा सवाल है। जलियांवाला बाग में प्रदर्शन के लिए क्यों लोग जमा हुए थे, उसका पीछे क्या कारण था? किचलू तथा सतपाल के बंदी बनाने के विरोध में प्रदर्शन करने के लिए लोग जमा हुए थे, तो बी ऑप्शन ठीक हो जाएगा। रविन्द्रनाथ टैगोर ने अपनी नाइटहुड उपाधि किस कारण त्याग दी? अच्छा सवाल है। रविन्द्रनाथ टैगोर ने जो है अपनी नाइटहुड की उपाधि किस कारण से त्याग दी थी? तो जलियांवाला बाग हत्याकांड के बाद। कब होता है? 13 अप्रैल 1919 को होता है जलियांवाला बाग हत्याकांड, तो सी ऑप्शन ठीक हो जाएगा। लंदन में 13 मार्च 1940 को सर माइकल ओडायर को गोली से मारा गया, तो किसके द्वारा मारा गया था? उधम सिंह के द्वारा मारा गया था, उधम सिंह के द्वारा मारा गया था। वर्ष 1919 भारतीय इतिहास से संबंधित है, जलियांवाला बाग त्रासदी के लिए संबंधित है, ठीक है। 13 अप्रैल 1919 को जलियांवाला बाग हत्याकांड होता है। अमृतसर के जलियांवाला बाग में भीड़ क्राउड का दमन हुआ, तो कब होता है? 13 अप्रैल 1919 को होता है, 13 अप्रैल 1919 को होता है।
जलियांवाला बाग हत्याकांड के लिए जिम्मेदार जनरल डायर को निम्न में से किसने मारा? तो किसके द्वारा मारा गया है? उधम सिंह के द्वारा मारा गया है। ये पूछा गया है 2001-2 में पूछा गया है। नेक्स्ट पॉइंट है कि किसने खिलाफत आंदोलन को हिंदुओं और मुसलमानों की एकता के एक ऐसे अवसर के रूप में देखा जो 100 वर्षों में पुनः प्रस्तुत नहीं होगा? तो ये महात्मा गांधी के जो द्वारा ये अवसर देखा गया था, महात्मा गांधी जी के द्वारा जो है यह अवसर देखा गया था। 1920 की खिलाफत कमेटी की सभा जिसने गांधी को असहयोग आंदोलन के नेतृत्व को संभालने का अनुरोध किया था, वह किस शहर में हुआ था? वो किस शहर में हुआ था? इलाहाबाद शहर में होता है, ठीक है, इलाहाबाद शहर में होता है। इसे आप दोबारा देखिएगा कि 1920 की खिलाफत कमेटी की सभा जिसने गांधी को असहयोग आंदोलन के नेतृत्व को संभालने का अनुरोध किया था, वह किस शहर में हुआ था? तो इलाहाबाद शहर में हुआ था। नेक्स्ट पॉइंट है, गांधी जी के असहयोग आंदोलन में लोगों को शराब से परहेज करने का आग्रह किया गया। फलस्वरूप सरकार के राजस्व में भारी कमी आई। इस प्रदेश की सरकार ने लोगों को फिर से शराब पीने को प्रेरित करने के लिए प्रमुख व्यक्तियों की एक सूची प्रसारित की जो शराब पीते थे। उस प्रदेश का नाम बताना है, तो उस प्रदेश का नाम बिहार है, ठीक है। नेक्स्ट पॉइंट है कि महात्मा गांधी ने खिलाफत आंदोलन का समर्थन क्यों किया, उसके पीछे क्या कारण था? खलीफा ने क्रांतिकारियों को शरण दी थी, ये आपकी गलत है। गांधी जी ने अंग्रेजों के खिलाफ अपने आंदोलन में भारतीय मुसलमानों का सहयोग प्राप्त करना चाहते थे, तो बिल्कुल ठीक है। खलीफा ने भारत के स्वतंत्रता आंदोलन का समर्थन किया था, ऐसा कुछ भी नहीं है। खलीफा गांधी के अच्छे मित्र थे, ये भी गलत है, तो बी ऑप्शन आपका ठीक हो जाएगा। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस ने असहयोग आंदोलन किस वर्ष प्रारंभ किया? भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस द्वारा जो है असहयोग आंदोलन किस वर्ष प्रारंभ किया गया? तो वर्ष 1920 में प्रारंभ किया गया था असहयोग आंदोलन, महात्मा गांधी जी के नेतृत्व में प्रारंभ हुआ था। गांधी ने असहयोग आंदोलन कब प्रारंभ किया? तो 1920 में प्रारंभ किया गया, 1 अगस्त 1920 को, ठीक है, 1 अगस्त 1920 को प्रारंभ किया गया था। इसमें आपको याद रखना है कि 1 अगस्त 1920 को प्रारंभ किया गया। पश्चिम भारत, बंगाल तथा उत्तर भारत में असहयोग आंदोलन को अभूतपूर्व सफलता मिली। असहयोग आंदोलन के दौरान ही मोतीलाल नेहरू, लाला लाजपत राय, सरदार वल्लभ भाई पटेल, जवाहरलाल नेहरू, राजेंद्र प्रसाद न्यायालय का बहिष्कार कर आंदोलन में कूद पड़े, ठीक है, इसे नोट कीजिएगा, पूछा जा सकता है। फिर से बोलते हैं, मोतीलाल नेहरू, लाला लाजपत राय, सरदार वल्लभ भाई पटेल, जवाहरलाल नेहरू, राजेंद्र प्रसाद, ये सारे लोग जो है न्यायालय का बहिष्कार करते हैं और आंदोलन में कूद जाते हैं।
किस क्षेत्र में राहुल सांकृत्यायन ने 1920 के असहयोग आंदोलन में सक्रिय थे? बहुत ही अच्छा सवाल है। तो छपरा क्षेत्र में जो है राहुल सांकृत्यायन 1920 के असहयोग आंदोलन के दौरान सक्रिय थे, ठीक है, सक्रिय थे। किस घटना के बाद महात्मा गांधी ने असहयोग आंदोलन को अपनी हिमालय जैसी भूल बताई? तो चौरी चौरा कांड के बाद में। ये कहाँ पर होता है? तो उत्तर प्रदेश के गोरखपुर में होता है। 4 फरवरी 1922 को घटना घटता है और असहयोग आंदोलन को गांधी जी के द्वारा वापस 12 फरवरी 1922 को वापस ले लिया जाता है। असहयोग आंदोलन के दौरान किसने पटना कॉलेज छोड़ा जबकि उसकी परीक्षा में केवल 20 दिन बचे थे? तो जयप्रकाश नारायण के द्वारा छोड़ा गया था। जयप्रकाश नारायण के द्वारा छोड़ा गया था। 1921 के मोपला आंदोलन की जो शाखा थी तो खिलाफत आंदोलन की शाखा थी, खिलाफत आंदोलन की शाखा थी। 1920 से 22 के असहयोग आंदोलन के दौरान बिहार में प्रचलित मान्यताओं में से एक यह थी कि उनकी जीत होगी क्योंकि गांधी धर्म के प्रतीक थे, एक निपुण राजनीतिक थे, वो अंग्रेजों को हराने का तरीका पता था, अंग्रेजी जानते थे। तो आपको याद रखना है कि वो अंग्रेज़ों को हराने का तरीका पता था, तो सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। साराबंदी आंदोलन 1922 किसके नेतृत्व में प्रारंभ होता है? तो सरदार वल्लभ भाई पटेल के नेतृत्व में प्रारंभ होता है। 1921 का मोपला विद्रोह कहाँ हुआ था? तो 1921 का जो मोपला विद्रोह है ये केरल में शुरू हुआ था, केरल में शुरू हुआ था। और इसमें आपको याद रखना है कि आंदोलन जो है ज़मींदारों के खिलाफ में हुआ था। जो किसान थे यहाँ पर आपके मुस्लिम थे और ज़मींदार यहाँ पर हिंदी हिंदू थे। किस घटना के कारण गांधी जी ने असहयोग आंदोलन वापस लिया? तो चौरी चौरा कांड के बाद जो है महात्मा गांधी ने असहयोग आंदोलन को वापस ले लिया 12 फरवरी 1922 को। असहयोग आंदोलन के स्थगन संबंधी घटनाओं का सही क्रम इंगित करना है तो कर लीजिए। चौरी चौरा में पुलिस गोलीकांड, उग्र भीड़ द्वारा पुलिस थाने को जलाना, गांधी द्वारा आंदोलन का स्थगन, गांधी की गिरफ्तारी। तो इसमें आपको याद रखना है कि 1 2 3 4 हो जाएगा। तो सबसे पहले चौरी चौरा में पुलिस गोलीकांड होता है, यानी पुलिस गोली चला देती है। उसके बाद जो उग्र भीड़ है वो आपके पुलिस थाना पर हमला करता है और पुलिस थाने में आग लगा देता है। गांधी जी द्वारा असहयोग आंदोलन को स्थगित कर दिया जाता है। जब आग लगाते हैं तो उसमें करीब 20 से 22 पुलिसकर्मी मारे जाते हैं और उसके बाद गांधी जी को जो है गिरफ्तार कर लिया जाता है, ठीक है। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? ए इसका राइट आंसर हो जाएगा।
नेक्स्ट पॉइंट है, फरवरी 1922 में पुलिस चौकी में आग लगने की घटना से संबंधित चौरी चौरा किस राज्य में है? तो उत्तर प्रदेश राज्य में है, उत्तर प्रदेश के गोरखपुर में। लॉर्ड सिन्हा 1921 में कहाँ के गवर्नर पद से त्यागपत्र दिया था? बहुत ही अच्छा सवाल है। लॉर्ड सिन्हा ने 1921 में कहाँ के गवर्नर पद से त्यागपत्र दिया था? तो बिहार बंगाल के गवर्नर पद से जो है त्यागपत्र दिया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, 1923-28 के काल में भारतीय राजनीति में क्रांतिकारी कार्यविधियों की पुनरावृत्ति का कारण क्या था? तो उसका पीछे कारण था कि गांधी द्वारा असहयोग आंदोलन का जो स्थगन कर देते हैं, उसके बाद दोबारा 1923 से 28 के बीच में जो है जो क्रांतिकारी गतिविधियां था उसमें वृद्धि हो गया था। ठीक है, तो बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है कि स्वराज दल की स्थापना असफलता के बाद हुई। जो स्वराज दल की स्थापना है किसकी असफलता के बाद होता है? तो असहयोग आंदोलन की असफलता के बाद होता है। स्थापना जनवरी 1923 में सी आर दास के द्वारा किया जाता है, जबकि इसके महासचिव मोतीलाल नेहरू इसके महासचिव होते हैं। स्वराज दल की स्थापना किसने की है? तो स्वराज दल की स्थापना ये किया गया है आपके चितरंजन दास एवं मोतीलाल नेहरू के द्वारा। चितरंजन दास एवं मोतीलाल नेहरू के द्वारा किया गया है। 1923 में स्वराज पार्टी का गठन किसने किया? सी आर दास और मोतीलाल नेहरू। स्वराज पार्टी का गठन खाली स्थान की असफलता के बाद हुआ है, तो असहयोग आंदोलन की असफलता के बाद में होता है। 1922 में गया के इंडियन नेशनल कांग्रेस के अधिवेशन के अध्यक्ष कौन थे? तो सी आर दास थे, चितरंजन दास थे। नेक्स्ट पॉइंट है, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के 1922 में आयोजित गया अधिवेशन के अध्यक्ष कौन थे? तो चितरंजन दास थे। अतः सदैव सहमति के साथ और अक्सर वाणिज्य मंडल के निर्देशों पर भारत सरकार चलती है और इसे वाइट मैन बर्डन कहा जाता है। यह किसने कहा था? ये किसके द्वारा बोला गया था? तो यह बोला गया था सच्चिदानंद सिन्हा के द्वारा। सच्चिदानंद सिन्हा के द्वारा बोला गया था।
साइमन कमीशन पहली बार भारत, साइमन कमीशन पहली बार भारत आया तो कब आया? 1928 में आता है। और इसका गठन कब हो जाता है? तो 1927 में इसका गठन होता है। ये भारत में आता है 1928 में। और इसके सात मेंबर थे और सातों के सातों मेंबर आपके विदेशी थे, ठीक है। सातों के सातों मेंबर आपके इसमें क्या थे? वाइट थे, विदेशी थे। सबसे पहले इसका विरोध बम्बई में होता है। रिक्त स्थानों की पूर्ति करना है तो पूर्ति कर लीजिए। नेहरू रिपोर्ट खाली स्थान की अध्यक्षता में, नेहरू जो रिपोर्ट है मोतीलाल नेहरू की अध्यक्षता में एक कमेटी द्वारा तैयार किया गया और इसका विषय था, तो आपको याद रखना है कि इसका जो विषय था डोमिनियन स्टेट का था। इसका जो विषय था डोमिनियन स्टेट का था। मोतीलाल नेहरू और भारत में संवैधानिक व्यवस्थाएं इसका विषय था। तो सी इसका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है, सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। उसके बाद नेक्स्ट पॉइंट है, पूर्ण स्वराज का प्रस्ताव लाहौर कांग्रेस में पारित किया गया। अच्छा सवाल है कि पूर्ण स्वराज का प्रस्ताव जो है लाहौर कांग्रेस में कब पारित किया गया? तो उन्नीस सौ उनतीस में पारित किया गया। और आपको याद रखना जो लाहौर कांग्रेस होता है जवाहरलाल नेहरू की अध्यक्षता में होता है, जवाहरलाल नेहरू की अध्यक्षता में होता है उन्नीस सौ उनतीस में। नेक्स्ट पॉइंट है कि भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस ने किस सत्र में पूर्ण स्वाधीनता का प्रस्ताव पारित किया था? तो उन्नीस सौ उनतीस के लाहौर अधिवेशन में पूर्ण स्वाधीनता का प्रस्ताव पारित किया था। उन्नीस सौ उनतीस में लाहौर में आयोजित भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के अधिवेशन का अध्यक्ष कौन थे? जवाहरलाल नेहरू थे, जवाहरलाल नेहरू थे। देखिए बीपीएससी के द्वारा बहुत ही क्वेश्चन अपना रिपीटेशन किया जाता है, तो आप सभी लोग को थोड़ा पेशेंस जो है सारे क्वेश्चन को ध्यान से देखना है, क्योंकि क्वेश्चन तो रिपीटेशन होता है। तो इसमें देखिए हम कुछ काट कूट नहीं किए हैं, एक भी क्वेश्चन को हमने हटाया नहीं है, इसीलिए बार बार क्वेश्चन को आपको जो रिपीट क्वेश्चन हो रहा है बार बार आपको दिख रहा है, ठीक है। नेक्स्ट है कि भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस द्वारा किस दिन को पूर्ण स्वराज दिन घोषित किया गया था? इसे आप लोग सोच के बताइए कि भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस द्वारा जो है किस दिन को पूर्ण स्वराज दिवस घोषित किया था? तो 26 एक उन्नीस सौ तीस को, ठीक है, 26 जनवरी 1930 को जो है पूर्ण स्वराज दिवस के रूप में घोषित किया गया था भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के द्वारा। उन्नीस सौ उनतीस के कांग्रेस अधिवेशन में पूर्ण स्वराज का पताका किसने उठाया? आप ही लोग बता दीजिए। उन्नीस सौ उनतीस के कांग्रेस अधिवेशन में पूर्ण स्वराज का पताका किसके द्वारा उठाया गया था? जवाहरलाल नेहरू के द्वारा उठाया गया था।
समाजवाद का समर्थक कौन था और 1933 में ब्रिटिश शासन देसी राज्यों, जमींदारवाद और पूंजीवाद को उखाड़ फेंकना चाहता था? बहुत ही अच्छा सवाल है, आप सभी लोग सोचिए और इसका आंसर का जवाब दीजिए कि समाजवाद का समर्थक कौन था और 1933 में ब्रिटिश शासन देसी राज्यों, जमींदारवाद और पूंजीवाद को उखाड़ फेंकना चाहता था, तो जवाहरलाल नेहरू थे। ठीक है, जवाहरलाल नेहरू थे। किसने 1921 में पहली बार पूर्ण स्वतंत्रता की मांग को उठाया? बहुत ही अच्छा सवाल है। 1921 में पहली बार जो है पूर्ण स्वतंत्रता की मांग को किसने उठाया, किसके द्वारा उठाया गया है? तो मौलाना हसरत मोहानी के द्वारा उठाया गया है। मौलाना हसरत मोहानी के द्वारा। इसे मार्क करके आप लोग नोट करके लिख लीजिएगा, ठीक है, इंपॉर्टेंट पॉइंट है। उसके बाद नेक्स्ट है कि बारदोली सत्याग्रह का सफल नेतृत्व किसने किया है? जो बारदोली सत्याग्रह इसका सफल नेतृत्व सरदार वल्लभ भाई पटेल के द्वारा किया गया है। और इसमें आपको याद रखना है कि जो बारदो बारदोली सत्याग्रह ये कब होता है? 1928 में होता है, ठीक है, 1928 में होता है। डांडी यात्रा की गई है, तो डांडी यात्रा कब किया गया है? 1930 में डांडी यात्रा किया गया है। महात्मा गांधी जो है 12 मार्च 1930 को नमक सत्याग्रह शुरू किया था। नमक सत्याग्रह कब शुरू किया था? 12 मार्च 1930 को। और आपको याद रखना है कि साबरमती आश्रम से शुरू किया गया था। और ये डांडी कब पहुंचते हैं? तो 6 अप्रैल 1930 को पहुंचते हैं, 24 दिन की यात्रा के बाद, ठीक है, इसे नोट कीजिएगा, इंपॉर्टेंट पॉइंट है। साथ ही जो सविनय अवज्ञा आंदोलन है इसका दक्षिण भारत में नेतृत्व कौन करते हैं? तो सी राजगोपालाचारी इसका नेतृत्व करते हैं। सी राजगोपालाचारी इसका नेतृत्व करते हैं, ठीक है।